आग जरिया शहरी शेत्र की ओर बढ़ती जा रही हैं इना भगद्दी, भाल गोड़ा, खोरला डी, सूरा टार, इंदरा चौक, बनिया हीर, आदिशेत्रों में जमीनी आग दश्कों से लगी हुई है। बचाने के लिए कोई शुरुवात किया? क्या सरकार किसी बड़ी घटना का इंतजार करती है? ये सवाल इसलिए कर रहे हैं कि जार्खण में कोईलांचल की जमीन जगा जगा अब धसने लगी है। या जमीन धसने की पीछे का कारण आपको पता है? यहाँ जमीन इसलिए धस रही है क्योंकि खनन तो किया गया लेकिन उसमें भराई जितनी करनी थी नहीं की गई। दरसल जहां से कोईले का खनन कर कोईला निकाला जाता है उस जगा की भरावट भी करना पड़ती है ताकि जमीन धसे नहीं लेकिन यहाँ कोईले में घोटाले और अवैत खरन का खेल तोच चलता ही है। ओक भी कि जान जाये या जमीन में घर समाये। उन्हें तो बस अपना हिस्सा चाहिए। कोयलांचल में ऐसी कई उधारन मिले जिससे यह साबित होता है कि कोयलांचल की जमीन खोखली हो चुकी है। इस जमीन में कभी भी कोईलांचल का कुछ हिससा समा सकता है। बावजूद सभी चैन की निद्रा में है। 2017 में ज़रिया में जमीन धसने से पिता पुत्र उसमें समा गए थे। जिसके बाद दोनों का शब भी नहीं निकल सका था। इसके अलावा बीट सड़क पर एक आएक जमीन धस गई और उसमें एक सान समा गया। लोगों ने लाख कोशिश कर उसे बाहर निकालने की लेकिन वो नहीं निकाल सके। ऐसी कई घटना घटी है। BCCL और ECL की ख़दानों से हर रोज करीब 85,000 टन कोउला निकलता है, वहीं अवैद की बात करते तो लग Lazar से 10,000 कोईला निकाला जाता है। बेता हाशा कोईले का खनन किया जा रहा है। वैद कोईला न कालने के बाद अधिकारी और अवैद न कालने के बाद माफिया उसकी पर्वा नहीं करते कि उस जगा का बाद में क्या होगा? उन्हें सिर्फ खनन से मतलब होता है ऐसा ही चलता रहा तो वो दिन दूर नहीं जब कोईलांचल का कई हिस्सा इतिहास में ही रह जाएगा राची से बियोर रिपोर्ट